नमस्कार, राजस्थान मौसम समाचार में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं अगले तीन से चार घंटों के दौरान और आज रात्रि को राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम, किन जिलों में बारिश और अंधड़ की संभावना रहेगी। इसके साथ ही बताएँगे आपके ज़िले के बारे में भी सही और सटीक जानकारी। तो आप सभी साथियों से विनती रहे कि वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। साथियों, आज दोपहर के बाद से ही राजस्थान के क्षेत्र में बारिश की गतिविधियों की शुरुआत हो चुकी है। पूर्वी राजस्थान से इसकी शुरुआत हुई है, जिसमें जयपुर और भरतपुर संभाग के कई सारे जिलों में अगले दो से तीन घंटों के दौरान तेज अंधड़ के साथ में बारिश की गतिविधियाँ होने की संभावनाएँ बन रही है, जिसमें अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, दौसा, टोंक, राजधानी जयपुर के आसपास के भाग हैं, वही सीकर और झुंझुनू के भाग हैं। यहाँ पे भी बारिश की गतिविधियाँ अगले दो से तीन घंटों के दौरान होने की संभावना रहेगी। इसके साथ ही आज शाम के समय यानी शाम के छह बजे के बाद से ही पश्चिमी राजस्थान में भी कुछ एक स्थानों पर बारिश की गतिविधियों की शुरुआत हो जाएगी, जिसमें जोधपुर से लेकर जैसलमेर के बीच वाला भाग है, यहाँ से बारिश की गतिविधियों की शुरुआत होगी। और फिर देखते देखते अगले दो से तीन घंटों के दौरान यानी आज रात्रि के समय में बाड़मेर, जालोर के भागों के ऊपर भी अच्छी खासी बारिश की गतिविधियाँ होने की संभावनाएँ बन रही हैं, जिसमें बाड़मेर के उत्तर और उत्तर पूर्वी भाग, कुछ मध्य बाड़मेर के भाग, कुछ बाकासर और इसके आसपास वाले जो सीमावर्ती भाग है, यहाँ पे भी अच्छी खासी बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद में जालोर के भी लगभग समस्त भागों पे खंड बारिश की गतिविधियाँ होने की संभावनाएँ बन रही है। यानी आज बादलों का दो प्रकार का पेच बनेगा, एक तो बीकानेर से लेकर जो आपके राजधानी जयपुर और इसके आसपास वाला भाग है, इस तरह से ये पेच बनेगा और दूसरा है वो पश्चिमी राजस्थान में बनेगा, यानी जैसलमेर से लेकर बाड़मेर, जालोर, जोधपुर, कुछ पाली, सिरोही के भाग हैं, यहाँ पे भी इस तरह से बादलों का पेच बनेगा। और फिर रात्रि के समय में लगभग राजस्थान के संपूर्ण भागों के ऊपर बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। जिस तरह से आज सुबह सुबह बादलों की घनी आवाजाही पूरे राजस्थान में देखने को मिल रही थी, वैसे ही बादलों की आवाजाही आज शाम के समय और रात्रि को फिर से देखने को मिलने वाली है, क्योंकि अरब सागर से काफी ज्यादा मात्रा में जो नमी वाली हवाएँ हैं वो अपने राजस्थान की तरफ पहुँच रही हैं और इस तरह से यहाँ पे सर्कुलेशन बना हुआ है, इसकी वजह से लगातार नमी वाली हवाएँ राजस्थान की तरफ आ रही हैं। तो आज दोपहर के बाद से ही बादलों का बनना चालू हो चुका है और रात्रि के समय यहाँ पे काफी अच्छी बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली हैं। वही राजस्थान सहित मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के भाग यहाँ पे भी काफी अच्छी बारिश की गतिविधियां हो रही हैं। महाराष्ट्र में भी जो सुबह बादलों का पेच अपने राजस्थान के ऊपर था वो महाराष्ट्र में अब पहुंच चुका है और यहाँ पे भी काफी अच्छी बारिश की गतिविधियां हो रही है। लेकिन विशेष बदलाव है पश्चिमी राजस्थान के जोधपुर संभाग, बीकानेर संभाग में आज देखने को मिलेगा। वही भरतपुर और जयपुर संभाग में भी काफी अच्छी बारिश की गतिविधियां देखने को मिलने वाली है। उत्तरी राजस्थान के बीकानेर और कुछ जोधपुर संभाग के जैसलमेर और जोधपुर के जो किसान भाई हैं उनके लिए विशेष ये बादलों का जो पेच आपको दिख रहा है अब पाकिस्तान में, ये बादलों का पेच है अब राजस्थान की तरफ आगे बढ़ेगा और इसके प्रभाव से गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर में काफी अच्छी बारिश की गतिविधियां देखने को मिलने वाली है आज शाम के समय यानी शाम के छह बजे के बाद में। तो फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।